साथियों, सुप्रभात। एक काफ़ी महत्वपूर्ण जो है मैसेज वायरल हो रहा है, जो कि मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाने वाला हूँ। ये काफ़ी महत्वपूर्ण जो है update निकल के आ रही है E P S ninety five pensioners के केस में। ये महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि आप सभी को पता है कि E P S ninety five pensioner जो है आ, लगातार बिना रुके जो है अपना अनशन जारी रखे हुए थे दिल्ली के जंतर मंतर पे। चूँकि जो E P S ninety five pensioners हैं उनकी अवस्था जो है वो साठ से लेके अस्सी वर्ष या उससे ऊपर की है। इस अवस्था में E P S ninety five pensioner जो है वो संघर्ष करने के लिए रोड पे निकले हुए हैं, सड़क पे निकले हुए हैं। कड़कड़ाती ठंड में जिस समय जो नॉर्थ साइड है, यानी दिल्ली से लेके आप उत्तर उत्तर प्रदेश और बाकी इलाकों का अगर आप देखते हैं तो टेम्परेचर जो करीब करीब एक डिग्री सेंटीग्रेड जो है चली जा रही है, यानी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। और इस मौसम में जो बुजुर्ग पेंशनर्स हैं उनका इस तरह से निकलना और अपनी जायज़ मांगों के लिए संघर्ष करना, ये अपने आप में व्यवस्था का दुर्व्यवस्था दिखाता है। यानी जो व्यवस्था बनाया गया था उसका दुर्व्यवस्था किस तरह से है वो आपको साफ-साफ दिखता है इस दौर में। मैं इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ बातें बातों करना चाहूँगा जो आप लोगों के साथ क्लियर करना चाहूँगा, क्योंकि काफ़ी लोगों का मुझे मैसेज मिला है। मुझे करीब सात सौ से लेकर आठ सौ लोगों का मैसेज जो है प्राप्त हुआ है। ऑफिशियल जो व्हाट्सअप नंबर है उसमें मैक्सिमम लोगों की जो समस्या है वो रही है, उसमें मैक्सिमम लोगों ने ये कहा है कि रेगुलर वीडियोज़ नहीं आते हैं, यानी जो update आप देते हैं वो रेगुलर नहीं देते हैं। और मुझे इसकी काफ़ी, इसका जो है काफ़ी खेद है, क्योंकि आप लोगों का जो प्यार है वो असीम है। आ, जैसा कि लोगों का मैसेज मिलता रहता है कि आप डेली update दिया कीजिए, डेली मैसेज दिया कीजिए, डेली या कुछ प्रोग्रेस जो भी कुछ रहा करे उसके बारे में आप बताया कीजिए। मतलब लोगों को जो है आ, एक प्रकार से आप लोगों का जो लगाव है वह, उसके लिए मैं आप सभी का बहुत दिल से धन्यवाद करता हूँ। और इतने लोगों का मुझे मैसेज मिला है उसके लिए मैं सभी का धन्यवाद करता हूँ। रेगुलर नहीं होने के पीछे कुछ वजह थी, कुछ समस्याएँ थी, वो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, क्योंकि सभी फैमिली के मेंबर हैं आप सभी जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं। तो हाल ही में मेरा कुछ दुर्घटना हो गया था, जिसकी वजह से मेरे कुछ दाहिने हाथ में फ्रैक्चर का था, लिगामेंट फ्रैक्चर हो गया था और दाहिने पैर में भी थोड़ा चोट आया था। और मैं जो है किसी भी प्रकार का कोई एक्टिविटी नहीं कर पा रहा था, मतलब जो जिन जनरल एक्टिविटीज़ होते हैं उसको भी मैं नहीं कर पा रहा था। इस वजह से आप देख रहे हो कि पिछले एक से डेढ़ महीने से आप लोगों को लगातार वीडियो नहीं मिल रहा है। और कुछ प्रॉब्लम थी, कुछ पर्सनल प्रॉब्लम जैसे कि अस्वस्थता था, शारीरिक अस्वस्थता था, थोड़े डायबिटीज़ के कुछ लक्षण दिखने लगे थे, तो मतलब तमाम तरह की इस तरह की समस्याएँ थी जिस वजह से जो है इंटरेस्ट नहीं बन पा रहा था, या फिर आप कहें कि मैं इंटरेस्ट होते हुए भी मैं उस चीज़ को नहीं कर पा रहा था, आप लोगों के साथ वार्ता नहीं कर पा रहा था। और उसका मैं आप सभी से लेकिन आ, मैं, मुझे उस चीज़ों का अफसोस है, पर अब कह सकते हो कि आप प्रकृति के आगे किसका चलता है। तो जब शरीर आप पूर्णतया स्वस्थ नहीं रह पाते हैं तो आप निश्चित तौर पे किसी न किसी क्रिया को आपको रोकना पड़ता है।
तो कुछ ऐसी समस्याएँ मेरे साथ थी जिस वजह से आपने देखा होगा कि, कि पिछले एक से डेढ़ महीने में या दो दो महीने करीब करीब दो ढाई महीने तक जो है लगातार वीडियो आपको नहीं मिला है। उससे पहले भी आपको लगातार वीडियोज़ मिल रहे थे, देखने को मिल रहे थे, लेकिन उसके बाद जो है एक लंबा गैप जो है वो देखने को मिला है। लेकिन जैसे जैसे मैं अब धीरे धीरे रिकवर कर रहा हूँ, चीज़ें सुधर रही हैं, तो मैं कोशिश करूँगा कि अब आप लोगों के साथ फिर से एक फ्रिक्वेंट जो है संवाद स्थापित किया जाए और लगातार आप लोग को update दिया जाए। तमाम तरह के मुद्दों के ऊपर चर्चाएँ की जाती हैं जो कि मैं समझता हूँ कि सीधे सीधे बुज़ुर्गों से जुड़ी हुई होती हैं। उन उनके उनको कहीं ना कहीं ये लाभ पहुंचाने का मेरा मकसद होता है जो इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है। अब चूँकि जो बुज़ुर्ग है उन वो वो लोग एक आसक्ति से आपसे जुड़ जाते हैं, तो आपको आपको हमेशा ये अलर्ट रहना पड़ेगा कि आप जो बातें कर रहे हैं वह गलत नहीं होनी चाहिए, वह फेक नहीं होनी चाहिए, जो आप update दे रहे हैं वह फेक नहीं होनी चाहिए। क्योंकि मुझे पता है आप लोगों का जो प्यार है, आप लोग का जो मोहब्बत है, उसकी वजह है सिर्फ और सिर्फ रियलिटी, जेन्युइनिटी। क्योंकि यहाँ पर जो भी आपको इन्फॉर्मेशन दिया गया है वो एज it is दिया गया है, इसमें किसी प्रकार का कोई मॉडिफिकेशन नहीं किया जाता है। जो चीज़ें होती हैं उसके ऊपर ही चर्चा की जाती है और वही इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है, तो लोगों को पसंद आता है। इतने लोग जुड़े हैं उसकी वजह ही यही है कि वो जो इन्फॉर्मेशन आपके साथ साझा की जाती है वह जेन्युइन इन्फॉर्मेशन होती है, चाहे वो किसी भी मुद्दे पर रहा हो, चाहे सिर्फ पेंशन की भी बात ना करते हुए किसी और भी आप अगर वीडियोस देखते हो तो किसी भी प्रकार के वीडियोज़ जो है वो किसी भी मुद्दे पर है उस पर जेन्युइन बातें की जाती रहती है socialbiku चैनल के माध्यम से, या फिर बिकू इन्फो हो, या फिर उनके वेबसाइट जो है socialbiku डॉट को की वेबसाइट के माध्यम से। तो इस वजह से लोगों का एक जुड़ाव है, लोगों का एक प्रेम है जो कि मैं अच्छे से समझ पा रहा हूँ। और चंद पैसों के लिए लोग जो गलत करते हैं, जो इन्फॉर्मेशन को मैनिपुलेट करते हैं, इन्फॉर्मेशन को गलत तरीके से करते हैं, मैं उसको कतई सपोर्ट नहीं करता। हमारी पूरी टीम उसको सपोर्ट नहीं करती है। हम इन्फॉर्मेशन जो है वो जेन्युइन हो, भले ही कम ही लोग देखें, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि ये वीडियो से बहुत ज़्यादा अर्निंग हो जाता है socialbiku को। अरे तीन महीने चार महीने पे छः हज़ार पाँच हज़ार रुपये मिल पाता है socialbiku चैनल को। ये पूरा मैं आपको एस्टिमेट बता रहा हूँ। ये ये ऐसा भी नहीं है कि रेगुलर वे में आ रहा है, मतलब मंथली, क्योंकि नहीं रेगुलर वे में मैं फ्रिक्वेंट कर पाता हूँ नहीं, तो कहीं ना कहीं इन्फॉर्मेशन को आपको आपसे एक जो किसी के साथ कोई चीज़ गलत ना हो, मेरा ये मकसद रहता है। और इसलिए जो इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है वो बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दी जाती है, वो सटीक इन्फॉर्मेशन दी जाती है और वो कहीं ना कहीं आप लोगों को जो है जो आपकी इन्फॉर्मेशन की नीड है उसको पूरी करती है। उसी कड़ी में दोस्तों आगे बढ़ेंगे। आपके कोई अगर कोई प्रश्न होंगे, कोई कंसर्न होगा, वो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, मैं उसको भी पढ़ना चाहूँगा। क्योंकि मैं जहाँ तक समझ पा रहा हूँ कि आप लोग जुड़ रहे हैं, सिर्फ लोग जुड़े हुए हैं जो सिर्फ और सिर्फ जेन्युइनिटी की वजह से, लॉयल्टी की वजह से और इन्फॉर्मेशन को विदाउट मैनिपुलेट किए हुए आप लोगों तक पहुँचाने की वजह से। तो ये अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है और आप लोगों का इसी तरह प्यार और सम जो है प्यार बना रहे मतलब कहने का यही तात्पर्य है कि आप लोग वीडियोस देखिएगा ताकि जो है हमारा भी मोटिवेशन हाई रहे और मैं भी लगातार आप लोगों से जुड़ने की कोशिश करूँ। ऐसा होता है कि एक आप इस चीज़ को समझें कि अगर आप किसी चीज़ को बार बार देखते हैं, किसी चीज़ को आप बार बार सुनते हैं तो वह हमें अच्छा लगने लगता है। जैसे कि आप अगर आप लगातार कई त्रुटियाँ हमारे, हमने जब स्टार्ट किया था 2016 के आसपास से वीडियोस बनाना, तो बोलने में भी काफ़ी त्रुटियाँ थी, काफ़ी समस्याएँ आती थी, लेकिन आप चूँकि उसको लगातार सुनते गए, आप लोग का प्यार और सपोर्ट मिलता रहा, तो वो चीज़ें आपको अब समझ आने लगी कि मैं कहना क्या चाहता हूँ या फिर मेरी बातें क्या हैं। और यही प्यार और सत्कार है जो कि आप लोगों का मुझे इतने मैसेज मिलता है, इतने व्हाट्सएप पे इतने कमेंट्स मिलते हैं, इतने लोगों का प्यार है, ये वही है जो कि चूँकि आप लोग लगातार सुनते सुनते उस चीज़ के अब आप कह सकते हो कि आप आदी हो चुके हो या फिर आपको पसंद आने लगा या फिर आपको जो रियलिटी है वो मालूम हो चुका है। तो ये अपने आप में बहुत अच्छी बात है। तो चलिए हम आज के update की तरफ बढ़ते हैं कि क्या न्यूज़ निकल के आ रही है। इसमें बता दूं आपको कि श्रम मंत्री से हुई वार्ता एवं आश्वासन मिला, Pensioners का अनशन स्थगित। यहाँ पर आप देख सकते हैं नई दिल्ली से निकल के आ रही है बात। इसमें राष्ट्रीय संघर्ष समिति द्वारा न्यूनतम पेंशन बढ़ाने की मांग को लेकर 8 दिसंबर से जंतर मंतर पर चल रहा अनशन आज श्रम मंत्री द्वारा समिति के राष्ट्रीय नेताओं से चर्चा करने के बाद स्थगित कर दिया गया है। मथुरा के सांसद हेमा मालिनी जी के अथक प्रयास से श्रम मंत्री श्री भूपेंद्र यादव, समिति के राष्ट्रीय राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक राउत, महासचिव वीरेंद्र सिंह राजावत, राष्ट्रीय सचिव रमेश बहुगुणा को श्रम मंत्रालय में बुलाकर इस विषय पर विस्तृत चर्चा एवं शीघ्र जो है समाधान आश्वासन दिया गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि वह स्वयं बुल्ढाना आएंगे, जहां पिछले पाँच वर्षों से पेंशनर्स क्रमिक पेंशन कर रहे हैं, मतलब क्रमिक क्रमिक पेंशन कर रहे हैं, यानी आप कहना चाहते हैं कि अनशन कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त इन्होंने श्रम सचिव आरती आहूजा के साथ तत्काल एक बैठक संपन्न कराई है, जिसमें पेंशनर्स की मांगों को पर विचार विमर्श हुआ है। श्रम मंत्री द्वारा पूर्ण रूप से आश्वासन दिए जाने के बाद पेंशनरों ने अपना अनशन जो है स्थगित कर दिया गया है। साथ ही वित्त मंत्री द्वारा कहा गया कि यदि श्रम मंत्री अनुमोदित कर देते हैं तो पेंशन बढ़ोतरी गंभीरतापूर्वक विचार किया जाएगा। आज अनशन स्थल जंतर मंतर नंदुरबार की सांसद हिना ताई गवरजीत गर्वित आई और उन्होंने पेंशनरों की मांगों का पुरजोर समर्थन कर इन्हें हर संभव प्रयास करने का वादा किया है। अनशन स्थल पर आज उत्तर प्रदेश की ओर से बीपी मिश्रा, चंद्रशेखर पाठक, मध्य प्रदेश की ओर से रमेश तोमर, राजस्थान की ओर से योगेश शर्मा ने सभा को संबोधित किया है। और यह अपने आप में एक अच्छा, इसलिए मैं कहूँगा एक इनिशिएटिव है, चूँकि आश्वासन तो मिला ही, श्रम मंत्री हो गए या फिर आपके वित्त मंत्री हो गए, लेकिन एक अच्छा इनिशिएटिव ये है कि जो बुजुर्ग पेंशनर्स हैं वो अब घर जाएंगे, इस ठंडक में उन्हें थोड़ी राहत मिलेगी। यह अपने आप में एक जो जो एक मानवीय सामाजिक साम, सामाजिक आप कह सकते हो व्यवस्था है, उसके तहत ये काफ़ी जो है सुकून देने वाला आप कह सकते हो कि बुज़ुर्गों का स्ट्रगल, अगर आप साठ वर्ष के नहीं हैं, उससे कम उम्र के हैं, तो आप अपने से बुज़ुर्गों का स्ट्रगल जो है आपसे नहीं देखा जाएगा या फिर आपको पसंद नहीं आएगा। ज़रा सा भी मानवीय मूल्य अगर आपके अंदर होंगे तो आप बुज़ुर्गों के स्ट्रगल को नहीं देखना चाहोगे। आप चाहोगे कि उन्होंने जीवन भर स्ट्रगल किया है, उन्हें अब इस अवस्था में जो है आराम मिले। तो यह यह एक अच्छा खबर इसलिए है क्योंकि जो लोग चाहते थे कि बुज़ुर्गों, बुज़ुर्ग संघर्ष ना करें या बुज़ुर्ग का काम जो है आसानी से हो जाए या बुज़ुर्गों को थोड़ी राहत मिले, तो उनके लिए काफ़ी खुशी का खबर होगा। जो बुज़ुर्ग है, जिनके परिवार के लोग होंगे, उनको भी काफ़ी अच्छा महसूस होगा कि हमारे जो जो बुज़ुर्ग लोग हैं या फिर आपके जो किन्हीं के पिताजी होंगे, माताजी होंगे, सभी लोग को काफ़ी अच्छा लगेगा। तो कि लोग घर आएंगे और वो लोग थोड़े से आराम करेंगे। इस ठंडक में जो है परेशान जो उनका था, उनको उसके लिए एक काफ़ी अच्छी खबर है। अब देखना यह है कि श्रम मंत्री इसके ऊपर क्या क्या अपना एक्शन लेते हैं। आश्वासन तो उन्होंने दिया हुआ है, वित्त मंत्री जी का भी आश्वासन मिला जैसा कि आपने न्यूज़ में देखा। इसके बाद वो किस प्रकार से एक्शन लेने हैं ये तो आपको आने वाले समय में पता चलेगा कि क्या एक्शन हुआ है, क्या करते हैं। और साथ ही उन्होंने बुल्ढाना में जो पाँच वर्षों से क्रमिक अनशन E P S ninety five national agitation committee की तरह चल रहा है, के अंतर्गत चल रहा है, वहाँ पर भी आके उसको ख़त्म करने का भी आश्वासन उन्होंने दिया हुआ है। ये अपने आप में बहुत ही अच्छी बात है। ये आप कह सकते हो कि एक प्रयास का जो एक लंबा संघर्ष जारी था उसका कहीं ना कहीं ये आखिरी दौर आप कह सकते हो कि आने वाला है, यानी आखिरी दौर के करीब करीब पहुंच रहा है। क्योंकि अब जहां तक बात रह गई, बार बार श्रम मंत्री, बार बार वित्त मंत्री, बार बार प्रधानमंत्री तक जा रहा है बात, तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर भी निश्चित तौर पे दबाव बनेगा और वो इस चीज़ को समझेंगे। जहाँ तक बात रहेगी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के, तमाम मीडिया के, वो लोग भी इस चीज़ को हाईलाइट कर रहे हैं क्योंकि लंबा चला गया, काफ़ी लंबा हो गया ये संघर्ष। इसमें निश्चित तौर पर सरकार को किसी भी प्रकार से अनुमोदित करके या फिर जो भी माध्यम हो उसके ऊपर समाधान करते हुए इस मैटर को यहीं पर समाप्त किया जाना चाहिए। तो यह कुछ सब कुछ बातें थी दोस्तों जो कि आप लोगों के साथ करनी काफ़ी ज़रूरी थी, लंबा समय हो गया था। मेरा प्रयास रहेगा कि आने वाले समय में आप लोगों के साथ लगातार एक संवाद स्थापित रहे, कम से कम दिन में एक बार तो आप लोगों के साथ हम संवाद स्थापित कर सकें। और जहाँ तक मेरा प्रयास रहेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे ही इन्फॉर्मेशन जो कि आपसे जुड़े हुए हों, आपके लिए हों, और आपको जो जो इन्फॉर्मेशन, आपकी जो इन्फॉर्मेशन की नीड है उसको पूरी कर सके, ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके साथ साझा की जाएगी socialbiku के माध्यम से। इस वीडियो में इतना इतना साथ देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मुलाकात करते हैं आप लोगों से, फिर वार्ता का लाभ करते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपने इस दोस्त को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।